मैं सेल्फ मदूलिका रुहेला स्वागत है आपका मेरे चैनल मदूलिका रुहेला पर जहां में लेके आती हूँ आपके लिए इन्फरमेटिव वीडियोज फ्रेंड्स आपको पता है जैसे हम ऑनलाइन ही स्टडीज करा रहे हैं ऑनलाइन ही एक्जाम्स ले रहे हैं तो जब रिपोर्ट कार्ट का टाइम आएगा तो वो भी तो हमें ऑनलाइन ही सेंड करना पड़ेगा ना येस तो मैं आज की वीडियो में लाई हूँ टीचर्स के लिए ई रिपोर्ट कार्ट कि किस तरह से आप Excel में बहुत सुन्दर सा एक report card create कर सकते हैं और फिर वो students को send कर सकते हैं तो चलिए दिखाती हूँ मैं पहले वो sample जो मैंने create करा है और फिर बताती हूँ आपको step by step सारा procedure कि आपको card कैसे बना सकते हैं फ्रेंड्स मैं ये सारा procedure आपको mobile में ही बताने वाली हूँ तो कोई भी teacher easily मेरी video देखकर step by step उस card को create कर सकते हैं तो चलिए सबसे पहले मैं आपको sample दिखा देती हूँ कि किस तरीके से आप personally हर एक student को वो card send कर सकते हैं और ये देखें ये मैंने अपनी ही नाम से अपना report card create कर रहा है जहाँ आप देख सकते हैं subject लिखें English, Math, Science, Hindi, SST, Computer, GK जो 100 and marks की paper है और इसमें से ये marks मुझे routine हुए है grand total लिखा है, total marks लिखें नीचे और इसके बाद attendance, craft, music, art और yoga के grade है और साथ में एक अच्छा सा sticker लगाया है जिस पर well done लिखा है सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा friends अगर आपके mobile में Excel एप नहीं है तो आप Microsoft Excel एप को download कर लिजिए Play Store से मेरे पास यहाँ पर office की एप है तो मैं tap करी हूँ और उस office की आप को open करे यह देखे मेरे पास यह office की एप है मैंने इसे open कर लिया है अब यहाँ पर मेरे इस एप में मुझे इस plus की sign पर touch करना होगा और फिर यह documents जो लिखा है इस button को touch करना होगा तो जैसे ही मैं touch करूंगी मुझे option मिल जाएगा Excel की बनाना चाहती हूँ file या word की बनाना चाहती हूँ या powerpoint की बनाना चाहती हूँ तो मुझे तो Excel की file बनानी है तो मैं यहां से blank workbook को touch कर दूगी जैसे ही मैं touch करूंगी अपनी spreadsheet पर आ जाओंगी यहां मुझे सिर्फ दो की column की need है अगर आप कोई भी modification करना चाहते हैं जो मैंने बना रखा था वहां पर code card तो आप अपने हिसाब से columns को set कर सकते हैं अब यह column की width मैं बढ़ा रही हूँ देखे एक बाद tap करेंगे जो हमारा column का header है A और B जहां लिखा है पर यहां double line आ जाएंगी जो border है वहां पर आप green color का जो यह button सा है header है यहां आपको two lines दिखाई दे रहे हैं आप इसको right side में जब track करोगे अपने thumb की help से तो इस तरीके से यह drag हो जाएगा तो मुझे यहां दो ही column चाहिए अराम से मुझे यह दो column दिखाई दे रहे हैं मुझे C की need नहीं है मैं इसे और बड़ा कर सकती हूँ तो मैं यहां से इसको और बड़ा करने की कोशिश करे हूँ ठीक है यह मेरा काम हो गया आप सबसे पहले मुझे यह देख रहे हैं आप जैसे ही मैं इसे touch करती हूँ किसी भी cell को जैसे ही मैं touch करती हूँ तो आप देखते हैं यह border से बन करा जाता है और दो यहां पर circles है इनको आप touch करेंगे तो आप इसे drag कर सकते हैं बहुत easily तो मैं इन दौनों को drag करके ऐसे select कर लूँगी राइट साइड में drag करूंगी तो select हो जाएंगे दौनों columns यह देखे select हो गए है अब यह आप नीचे एक up arrow देख रहे हैं राइट साइड में उसे एक बार touch करेंगे जब आप इसे touch करेंगे तो यहां home menu के सारे option आपको दिखाई देने लगेंगे यहां से मुझे लेना है merge in center यह मैंने touch कर लिया तो मेरी जो यह है इस तरीके से merge हो गई है और जब मैं cursor लाओंगे तो जो font लिकोंगी वह center में आएगा अब मुझे next करनी है मुझे अलग-अलग करना पड़ेगा इने merge नहीं तो वह सब एक cell बना देंगे यह मुझे चार में ऐसा करना है तो पहले मै यह कर लेती हूं एक और ओके यह हो गया मेरा अब सबसे पहले मुझे क्या करना है यहां पर मुझे देखना है कि मुझे कितने columns चाहिए और उसके हिसाब से मेरे को इसका format create करना है तो मुझे है school के name चाहिए फिर मुझे यहां पर चाहिए कि कौन सा exam हो रहा है half early है या final है फिर मुझे name चाहिए उसके बाद मुझे class चाहिए तो यह चार चीज़े होगी उसके बाद मुझे चाहिए यहां पर लिखावा header यह थर subject और इधर marks then मुझे चाहिए होंगे subject तो मैं यहां पर इस green circle को ऐसे drag करूंगी दाजे से यह मैंने select करा और फिर मुझे क्या करना है यह मेरा home tab ही open है इसमें से मुझे लेना है borders यह आप देख रहे हैं full border इसको touch कर सकते हूं तो अगर मैं full border लेती हूं तो यह इस तरीके से मेरे को show होने लगेगा ठीके ना अब मुझे क्या करना है मुझे color करना है suppose तो यहां पर आप देख रहे हैं fill और font दो color दिखाई दे रहे हैं ठीके तो फिल पे अगर मै करूंगी तो मेरे जो cell है उसमें color आजाएगा जो background है उसमें color आजाएगा अगर मैं font color select करती हूं तो जो भी लिखा होगा text वो colorful हो जाएगा तो मैं fill कर लेती हूं light light shade आपको select करने हैं और अलग-अलग color से इन्हें fill कर लीजे तो जल्दी-जल्दी कर लेते हैं आप दो color की mix से भी बना सकते हैं इस तरीके से अब यह select करके एक साथ आपको मैंने select करना तो बताई दिया है और इसके बाद आप color लेते चाहिए और बनाते चाहिए मैं सोची इन दो color से बनाओ तो दो ही color ले लेते हूं इन अभी इतना कर लेते हैं उसके बाद देखेंगे आगे हमें क्या जरूत पड़ेगी और type करना start कर दीजे स्पोस्पोस मैंने यहां पर लिखा है अपने school का नाम चिल्ट्रन पब्लिक स्कूल ठीक है इसका वी सी पर कैपिटल कर लेते हैं नेक्स मुझे यहां पर लिखना है डबल टैप करते हैं जब किसी भी सेल पर तो करसर आ जाता है तो आप दो बर टच करिएगा सेल को करसर आ जाएगा इसके बाद आपको लिखना है हाफ फिर्डी एक्सामिनेशन 2020-21 अब लेटर स्कूल कर लेते हैं पर्स लेटर स्कूल क्यापिटल तो आता है आपको करना भई टाइप करते हूंगे मैसेज़ेस वगर में यह जो अप एरो होता है अभी दिखाती हूं आपको यह जो अप एरो है इससे क्यापिटल हो जाता है अब हमें क्या करना है अब हमें लिखना है क्लास यह जो मैंने अभी आपको सेंपल दिखाया था उसमें नहीं था और यहां पर आगया अब मेरा नाम आप कुछ भी लिख सकते हैं मैं अपना ही नाम लिख लेते हूं अपने लिए खुदी रिपोर्ट कार्ट क्रेट कर लेते हूं चीक है तो अब आएगा यहां पर अब यहां पर आएगा मार्स चीक है अब यहां पर आएगा सबसे पहला सबजेक्ट बने ले लिया इंग्लिश ओके इंग्लिश लेने के बाद मैं यहां पर इसके मार्स लिखते हूंगे हमारे आए हैं 100 यहां पर मैंने मार्स लिखती है 89 फिर मैंने लिखती है हिंदी और यह भी मैंने करती है 100 तो मैं यह लिख लेती हूं पहले उसके बाद इसे अभी स्किप करके आपको दिखा दूँगे वीडियो में की मैंने कैसे लिखा है तो मैं यहां पर क्या करूंगी ओटो सम फंक्शन लगाऊंगे पहले यहां से सेलेक्ट कराओ मैं यहां पर एक पर टाप करूंगी इस मेरी फर्स सेल है जिसमें मार्क्स लिखे है तो ड्रैग करके नीचे मार्क्स लिखे होंगी जब यह सब सेलेक्ट हो जाएगा तो यह मेरे जो डाउन है रहो है यहां से सेलेक्ट करूंगी यहां पर सेने हैं अब मुझे यहां पर लगाने है एक पिचर में पिचर कहां से लएंगे हम दीखिए मैं आपको बतारRI हूँ यहां से बचारी हूँ मैं इसे सब क्लोस कर देती हूँ मैं यहां से मुझे जाना है अपने chrome पर यह आपको लिखना है well done png ठीक है और search करना है तो देखे इतने सारे आपको images मिल जाएंगे images tap पर touch कर लीजिए और आपको जो अच्छा लगता है वो आप सब्सक्राइब मुझे अच्छा लग रहा है मैंने इसे open कर लिया और long प्रेस करके रखा download image पर touch कर दिया और मेरी जो image है वो देखिए यह download हो गई है ठीक है न अब मुझे क्या करना है मुझे वापस जाना है अपने Excel पर यह मैंने book one open कर लिया यहां पर मुझे वो image चाहिए तो यहां मुझे मिलेगा insert picture option यहां पर मैं down सबसे पहले मुझे जाना है यह tabs है जो मेरी यहां पर insert menu पर touch करूंगी और यह देखिए यहां पर क्या table insert करनी है data from picture pictures तो मुझे pictures लेना है इस पर मैंने touch किया photos पर touch किया जैसी photos पर touch किया वो कहरे browse कर लीजिए मुझे यहीं सामने दिखाई दे रही है इसे मैंने touch कर लिया और done पर एक पर touch कर दिया तो यह मेरी इतनी बड़ी सी पिचल आगए जिसे मुझे छोटा करना पड़ेगा आप crop भी कर सकते हो पर आप छोटा भी कर सकते हो यह try करनी हूं से छोटा करने की अराम से हो जाएगी यह देखिए अब मैं इधर से छोटा करती हूं तो देरे देरे यह आ जाएगे हमारे screen पर यह दिखिए आ गई है अब इसे मुझे यहां पर put करना है इसे इतना छोटा करना है कि हमारे cell में लग जाए राम से cutely set हो जाए आप देखिए यह हमारा बन गया है एक बार दिखाती हो आपको यह इस तरह से दिखाई दे रहा है चीक है न आप मुझे क्या करना है पहले तो यहां color कर दूँ यह color हो गया है अब हमें इन्हें center में लाना है यह जो subject है marks है center में आने चाहिए तो देखिए मैं select कर लूँगी सबको सबको select कर लेती हूँ text को यह और इसके बाद मुझे जाना है इस arrow पर और यहां से center select कर देखिए सब कुछ मेरा center में आ गया है अब हमें क्या करना है इनका size change करना है यह 11 की जगा मैंने यहां पकड़ लिया 12 ठीक है 12 ठीक लग रहा है बिल्कुल मैंने यह select करा सब और सब को पर दिया bold ठीक है और अब मैंने color change करना शुरू कर दिया font color पे गई और यहां मुझे dark color लेने अभी मैंने light color लिये थे अब मैं यहां सारे dark dark color लेती जाओंगी तो देखिए यह इस तरीके से हमारा यह report card ready हो चुका है बनके अब आपको क्या करना है इस तरीके से दोनों उंगलियों से जब आप इसको drag करोगे बाहर की तरफ को अपनी उंगलियों को scratch करोगे तो यह बड़ा हो जाएगा अंदर की तरफ करोगे तो छोटा हो जाएगा आपको क्या करना है सिंप्ली आपको इसको इस स्काइज में करना है कि आप इसका फोटो क्लिक करता हो ओके तो आपको इसका screenshot लेना है कहीं पर करसा नहीं आना चाहिए यह यह बल्कुल मुझे अब इसके बाद मुझे इसका screenshot लेना है कि देखिए screenshot मेरा हो गया है अब मुझे क्या करना है मुझे जाना है galleries पर तो मैं यहां से बाहर आ जाते हूं और यहां से galleries मेरा खुलोगा है यहां पर यह रहा मेरा screenshot जैसे भी आपकी mobile में edit होती है उसे edit करना है आपको यह corners पर arrow से दिखाई देने लगेंगे यह selected होगा आपको crop करना है इसको जिससे यह Excel का जो portion है वो show ना हो यह देखिए मैं यहां पर crop कर रही हूं इस तरह से अब मुझे सही लग रहा है और यह मैंने save कर लिया तो देखिए यह मेरा report card एक बच्चे का ready हो गया है अब मैं इसे share करूंगी WhatsApp पर जिस भी बच्चे को आपको send करना है suppose ही मैं अपने husband को send कर रहे हूं यह देखिए मैंने send कर दिया तो जब यह e-card parents को show होगा तो वो खुश हो जाएंगे और यह personalized e-card हर एक बच्चे को बहुत अच्छा लगेगा सब लोग खुश हो जाएंगे इस तरीके का card देखकर और उन्हें school भी नहीं जाना पड़ेगा report card लेने के लिए अगर आपको दूसरे बच्चे का report card create करना है तब आपको क्या करना है आपको जाना है अपने office app पर या excel की जो app है उस पर open करना है इसे यहां से इसे पर name change करन है मानने जिए मैं करनी हूं यहां पर कोई मधूर रहेला कर देती हूं और यहां से marks change करेंगे बाभी बताया था मैंने आपको कैसे करना है double tap करनी है और यह marks change करते जाएए यह बस और grade change कर दीजे तो दूसरा report card आपके लिए तयार है और सबसे अच्छी बात कि आपको कुछ नहीं करना सब total अपने आप होता चला जाएगा सबोस यह marks है यह देखिए यह total अपने आप change हो चुका है यहां से आप attendance बदल दीजेगा कितनी देर लगे आपको इस काम में एक मिनट में नहीं लगा उसी के बाद फिर से आपको ऐसी screenshot लेना है आप चाहें तो सारे screenshot देख कर लीजे और उसके बाद आराम से send कर लीजे तो कैसा लगा आ री वीडियो को और सारी टीचर के साथ प्लीस ट्राइ करेंगा अटने स्कूल में अपनी कल्समें इस रिपोर्ट कार्ड को और सब्सक्राइब करेंगा मेरे चैनल को जिससे मैं आपके लिए इसी तरह प्यारी ब्यारी ॡियो लाती रहू है Iky for watching my video love you all take care